सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है ऐसे में बिजली की खपत एक आएक बढ़ जाती है इसको ध्यान में रखते हुए विद्यूत बोड धरमशाला ने सर्दियों के लिए कमर कसली है विद्यूत बोर्ड के अधिकारियों की माने तो सर्दियों में गर्मियों के मुकाबले बिशली की खपत डबल हो जाती है विभाग ने इसके लिए पूरी विवस्था कर ली है जनजाती अक्षेत्रों में सर्दी के मौसम को देखते हुए विद्यूत बोर्ट मेंटेनेस के लिए मेटीरियल पहुंचाने में जुट गया है विद्यूत बोर्ट का कहना है कि सर्दियों को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गए है प्री विंटर मेंटेनेस भी कर ली गई है धरमशाला विद्यूत बोर्ड नॉर्थ जोन के चीफ इंजिनियर संजह दिवान ने कहा कि पिछले कल हुई बारिश वा बर्फबारी से तीन जिलो में कोई मेजर ब्रेकडाउन नहीं हुआ है कुछ जगह बिजली गई थी जिसे र पोल्स, कंड़क्टर और ट्रांसफार्मर पहुचाना शुरू कर दिया है। तो उसमें कुछ ब्रेकडाउन हुई थी, मेजर ब्रेकडाउन तो पूरे हमारे किसी जोन में कहीं नहीं हुई है लेकिन विजली अवश्य गई थी जिसको हुने रिस्टोर कर दिया था। और जहां बर्फ पढ़ती है अभी बर्फ उस एरिये में भी जादा ब्रेकडाउन और ट्रांस्वर्मर्स ताकि जब बरपड़े तो हमें उनको करने की समस्या ना आए और हम रिस्टोर कर उसको कर सके हैं। हमारा कांगडा, उनना और चंबा। सद्यों में की कंजम्शन हर साल की भांती इस बार भी अल्मोस्ट घर्मियों के मकावले में डबल हो जाती है। जिसको हम मेनेज कर लेते हैं कोई समस्या नहीं आती है। विद्यूत बोर्ड नौर्थ जोन के अंतरगत कांगडा, चंबा वो उना जिले आते हैं। सिटी चनल के लिए धरमशाला से नरिपजीत निपपी की रिपोर्ट।